नमस्कार बच्चों, उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे, अच्छे होंगे, मस्त होंगे। बच्चों, class eleventh, class twelfth chemistry के जो क्वेश्चन बैंक हैं वो आ चुके हैं। हर साल तो क्वेश्चन बैंक देरी से आते हैं, लेकिन इस बार क्वेश्चन बैंक जो है आपकी जल्दी आ चुकी है और कुछ यूनिट डिडक्शन भी हो चुके हैं। इसके बारे में मैंने इससे पहले वाले वीडियो में डिस्कशन किया था। हम आज बात कर रहे हैं, अब जो है सॉलिड स्टेट नहीं है आपका, जो ठोस अवस्था वाला चैप्टर डिडक्ट कर दिया है इस बार सिलेबस से MP Board वाले स्टूडेंट के लिए। तो इस बार हम बात कर रहे हैं विलयन के लिए। विलयन के क्वेश्चन बैंक जो हैं, क्वेश्चन बैंक के जो क्वेश्चन हैं वो सारे सालों करते हैं। तो आज हम जो विलयन के जो हैं बहुविकल्पी प्रश्न हैं, वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के बारे में चर्चा करेंगे, जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न के बारे में चर्चा करेंगे, रिक्त स्थान के बारे में चर्चा करेंगे और जोड़ियों के बारे में चर्चा करेंगे और एक शब्द वाले, वन वर्ड वाले। एक तरह से आपने जो थ्योरी पढ़ी है अभी तक उसका नॉलेज टेस्ट भी हो जाएगा और इन क्वेश्चन को समझने की कोशिश करते हैं कि अच्छे से समझ लेते हैं। अब आपने हेनरी का रूल्स पढ़ा होगा, तो हेनरी का नियम पढ़ा होगा तो आप ये वाला क्वेश्चन करने में आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। गैसों की द्रव में विलेयता से संबंधित जो नियम दिया था, गैसों का द्रव में विलेयता का नियम किसने दिया था भैया? वांट हॉफ ने दिया था, बर्कले ने दिया था, बायल ने दिया था या हेनरी ने दिया था? तो भैया ये जो गैसों की द्रव में विलेयता के लिए जो नियम दिया था वो किसने दिया था? हेनरी साहब ने दिया था। क्या दिया था? एम प्रोपोर्शनली पी, मतलब जितना दाब आरोपित करोगे उतनी ही गैस की मात्रा क्या होगी, विलीन होगी विलायक के अंदर <clears throat> या द्रव के अंदर। दूसरा है आपके सामने क्वेश्चन हाजिर है पीतल। तो भाई साहब पीतल आपने देखा होगा, क्या पीतल जो है, पीतल क्या है, एक मिक्स मिश्र धातु है और तीन मेटल से जो मिलकर, अलग अलग मेटल से मिलकर क्या बनता है, पीतल बनता है, अलग अलग धातुएं मिलकर। तो क्या वो पीतल जो है आपने देखा होगा, तो क्या वो ठोस विलयन है, क्या गैस विलयन है, क्या वो जो है द्रव विलयन है या कोलाइडी विलयन है? तो आपके सामने ऑप्शन आएगा, आपके माइंडली इमेजिनेशन करना है अपने को हर चीज़ को। तो वो क्या है, पीतल क्या है, ठोस विलयन भैया, क्या है, ठोस विलयन। आपके सामने अगला क्वेश्चन हाजिर है, अणुसंख्य गुणधर्म क्या है? ठीक है, गुणधर्म नहीं है, अणुसंख्य गुणधर्म नहीं है, ध्यान रखना, अणुसंख्य गुणधर्म नहीं है। तो अगर आपने अणुसंख्य गुणधर्म जो है चार होते हैं, क्वथनांक उन्नयन, हिमांक अवनमन, परासरण दाब और वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन। तो यहाँ पर सिर्फ दे रखा वाष्प दाब, तो वाष्प दाब जो है वो अणुसंख्य गुणधर्म नहीं है। तो कौन सा वाला टिक करोगे आप, बी वाला या ब वाला टिक करोगे। देन आपका अगला क्वेश्चन है, 1000 ग्राम विलायक में उपस्थित, तो मोलरता, मोललता इनकी डेफिनेशन याद कर रखी होगी तो आप यहाँ का आंसर आराम से दे पाओगे। तो 1000 ग्राम विलायक में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या को क्या कहते हैं? तो भाई साहब मोललता, क्या कहेंगे उसको, मोललिटी कहेंगे, मोललता कहेंगे। और 1 लीटर विलयन आ जाता है यहाँ पर वर्ड कि 1 लीटर विलयन में उपस्थित विलेय के मोलों की संख्या, तो आप टिक क्या करते हैं उसका, मोलरता टिक करते हैं। ठीक है, ओके, आगे बढ़ते हैं, स्क्रीनशॉट लीजिएगा।
हाँ, ये हो गए आपके जो है एमसीक्यूज टाइप के क्वेश्चन। अब अगला क्वेश्चन है आपका रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो आदर्श विलयन की डेफिनेशन याद कर रखी होगी तो आप यहाँ का इसका आंसर आसानी से देंगे भैया। आदर्श विलयन की डेफिनेशन अगर आपको याद हो तो। तो एक आदर्श विलयन वह है जो सभी परिस्थितियों में कौन से नियम का पालन करता है? राउल्ट के नियम का। यहाँ पर क्या आएगा भैया? राउल्ट के नियम का पालन करता है, राउल्ट के नियम का पालन करता है राउल्ट आदर्श विलयन के लिए। ओके, बाकी जो अनादर्श विलयन होते हैं वो दो प्रकार का होता है, धनात्मक विचलन प्रदर्शित करने वाला और ऋणात्मक विचलन प्रदर्शित करने वाला, मतलब राउल्ट के नियम से। तो जो आइडियल सॉल्यूशन होता है वो राउल्ट के नियम का पालन करता है। विलयन जिनके परासरण दाब समान होते हैं, है ना, विलयनों का जोड़ा जिनके परासरण दाब समान होते हैं तो उनको क्या कहेंगे अपन? समपरासरी विलयन कहेंगे। क्या कहेंगे भैया? समपरासरी विलयन कहेंगे। ध्यान रखना, क्या कहेंगे? समपरासरी, समपरासरी, जिसमें विलायक के कणों का प्रवाह अर्धपारगम्य झिल्ली से अगर दो अलग अलग विलयन है उसको सेपरेट रखा जाए, ठीक है, उनको अलग अलग सेपरेट कर दिया जाए, तो बीच में अर्ध सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन लगा दी जाए, भाई साहब किधर भी विलायक के कणों का प्रवाह किसी भी दिशा में नहीं होगा, तो ऐसा विलयन का जोड़ा क्या कहलाएगा? समपरासरी विलयन। अणुसंख्यक गुणधर्म विलयन में निश्चित आयतन में किसके कणों की संख्या के ऊपर डिपेंड करेंगे? अणुसंख्यक गुणधर्म जो क्वथनांक में उन्नयन है, वाष्पदाब का आपेक्षिक अवनमन है, हिमांक में अवनमन है और परासरण दाब, ये चार अणुसंख्यक गुणधर्म है। भैया किसके ऊपर डिपेंड करेंगे? विलेय के कणों की संख्या, विलायक के नहीं, सिर्फ किसके? विलेय के कणों की संख्या के ऊपर डिपेंड करेंगे कि विलेय की कणों की संख्या कितनी है, उसके आधार पर अणुसंख्यक गुणधर्म डिपेंड करेंगे, वो प्रभावित होंगे। नेक्स्ट आपका विलयन में निश्चित ताप पर विलेय की और मात्रा नहीं घोली जा सकती। कौन से विलयन में? अब आपने डिफरेंट डिफरेंट टाइप की सॉल्यूशन की टाइप्स अगर पढ़ रखी है, मतलब ये जो क्वेश्चन देंगे ना अपन, अगर आपने थ्योरी अच्छे से पढ़ रखी है तो आप ये क्वेश्चन करने में आपको दिक्कत नहीं आएगी। तो यहाँ पर आएगा अगर संतृप्त विलयन की डेफिनेशन अगर आपने पढ़ रखी है तो इसका आंसर आप आसा, आराम आसानी से दे देंगे। तो संतृप्त विलयन में निश्चित ताप पर विलेय की और मात्रा नहीं घोली जा सकती, क्यों भाई साहब? वो सेचुरेटेड हो गया। अब ये अर्धपारगम्य झिल्ली में से जो सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन है उसमें से कौन से पार्टिकल आर पार जा सकते हैं? बर्कले हार्टले प्रोसेस पढ़ी हो तो आप आसानी से उत्तर दे पाओगे कि उसमें सिर्फ विलायक के पार्टिकल जो है, विलेय के विलेय के पार्टिकल तो क्या है, विलेय के पार्टिकल को परमिशन नहीं रहती अर्धपारगम्य झिल्ली में से आर पार जाने की, सिर्फ किसको रहती है? विलायक के पार्टिकल को। अगर अपन सम अर्धपारगम्य झिल्ली लगाएंगे तो क्या है, सिर्फ विलायक के पार्टिकल को जाने की अनुमति रहती है। ओके, और वो भी किस कंडीशन में? एक तरफ जो है सांद्रता कम है, दो विलयनों का जोड़ा लिया है, एक तरफ सांद्रता जो है वो क्या है, कम है भैया, क्या है, एक तरफ सांद्रता कम है और एक तरफ क्या है, ज़्यादा है। ठीक है, तो कम से ज़्यादा की ओर जाता है विलायक के पार्टिकल, है ना, कम से ज़्यादा की ओर, ध्यान रखना। तो अर्धपारगम्य झिल्ली में केवल है ना, कम सांद्रता से अधिक सांद्रता की ओर। अर्धपारगम्य झिल्ली में से केवल विलायक अणु, कौन से अणु, विलायक के पार्टिकल, विलायक के अणु आर पार जा सकते हैं। मेरी बात यहाँ तक क्लियर हो चुकी होगी। देन भैया अब अपन आगे बात करते हैं, जोड़ी बनाइए, है ना, जोड़ी मिलाइए भैया। आपके सामने हाजिर है गैसों का द्रव में विलयन। क्या कहलाता है भैया गैसों का द्रव में विलयन, जल्दी से बताइए। गैसों का द्रव में विलयन, आपने शिकंजी पी है, सोडा वाटर, या भले कोको कोला, थम्सअप जो भी पिया हो, बढ़िया बात है। तो सोडा वाटर, वहाँ पे उसमें क्या है, जो द्रव है और द्रव के अंदर क्या घुला गया है, गैस, द्रव के अंदर गैस उस बाटल में पर्ज की जाती है, तो ये हो गया सोडा वाटर। ठोस का गैस में विलयन, भाई साहब ठोस का गैस में विलयन, इसको क्या कहेंगे आप, ठोस है, है ना। तो इन्वायरमेंट में गैस बहुत सारी फैली हुई है, उसमें धुआं के पार्टिकल जो है वो क्या है, ठोस अवस्था में धुआं के पार्टिकल, है ना, मतलब जो धुआं नहीं, धुआं होता है उस टाइम पर, तो ठोस का गैस में विलयन क्या कहलाता है, उसको क्या कहते हैं अपन, धुआं कहते हैं। क्या कहते हैं, धुआं। अब अणुसंख्या गुणधर्म विलेय के कणों की संख्या के ऊपर डिपेंड करेंगे, किसके ऊपर करेंगे, विलेय के कणों की संख्या। तो इसका ये पहला आ गया, ये दूसरा आ गया, और ये कौन सा, विलेय की तीसरा। अब भैया राउल्ट के नियम का पालन, आदर्श विलयन अभी आया था ये वाली बात, तो यहाँ पे चौथा लगा दिया। अधिक मात्रा में विलेय की मात्रा, अब आपके पास अगर तनु विलयन और सांद्र विलयन की अगर आपने डेफिनेशन पढ़ रखी हो, तो जिस विलयन में अधिक मात्रा में विलेय पदार्थ हो, है ना, विलेय पदार्थ की मात्रा अधिक हो, और विलयन किससे मिलकर बनता है, विलेय और विलायक से। विलयन किससे मिलकर बनता है, विलेय और विलायक से। अब आपके पास में दो विलयन हैं, एक विलयन ये है और एक विलयन ये है, ठीक है, दो विलयन है। तो जिसमें ज़्यादा है विलेय पदार्थ उसको क्या कहेंगे अपन, सांद्र, और जिसमें कम है विलेय पदार्थ जिसमें कम है उसको क्या कहेंगे, तनु विलयन। क्या कहेंगे, तनु। तो अधिक मात्रा में विलेय की मात्रा तो उसको क्या कहेंगे अपन, सांद्र विलयन। तो भाई साहब ये आ जाएगा आपका नेक्स्ट वाला, ये है आपकी सही जोड़ी मेरे हिसाब से। आई होप, मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये याद भी हो जाएगी, साथ के साथ में क्या हो जाएगी, याद भी हो जाएगी। अब आपको वन वर्ड वाले क्वेश्चन बता देते हैं, वन वर्ड। चलिए बात करें विलयन की। विलयन में विलेय की मात्रा कम होने पर कौन सा विलयन कहलाता है, अभी जस्ट बात हुई, विलयन में विलेय की मात्रा कम है तो वो वाला भाई साहब कौन सा विलयन कहलाएगा, तनु विलयन, डाइल्यूट सॉल्यूशन। क्या कहलाएगा वो, तनु। लिख लिए गया, लिख गया, लिखिएगा तनु विलयन। और यदि ज़्यादा है तो उसको क्या कहूँगा मैं, सांद्र विलयन। क्या कहूँगा, सांद्र विलयन। अब अगर आपने तुल्यांकी चालकता की डेफिनेशन पढ़ रखी, प्रति लीटर विलयन में विलेय की ग्राम तुल्यांकों की चालकता, है ना, तुल्यांकों की संख्या, प्रति लीटर विलयन में विलेय की ग्राम तुल्यांकों की संख्या को क्या कहते हैं, प्रति लीटर विलयन में ग्राम तुल्यांकों की संख्या। <coughs> को क्या कहेंगे? प्रति लीटर विलयन में विलेय ग्राम तुल्यांकों की संख्या को अपन कहेंगे नॉर्मलता। क्या कहेंगे? नॉर्मलता, उसको अपन नॉर्मेलिटी कहेंगे। प्रति लीटर विलयन में विलेय ग्राम तुल्यांकों की संख्या को नॉर्मलता कहते हैं। अगला है गुण जो विलेय के कणों की संख्या पर निर्भर करता है, जो सिर्फ विलेय के पार्टिकल के ऊपर। अभी आया था इस टाइप का, इस टाइप की डिस्कशन, तो उसको क्या कहेंगे अपन? अणुसंख्यक गुणधर्म। क्या कहेंगे? अणुसंख्यक गुणधर्म, अणुसंख्यक गुणधर्म। जय हो, है ना। क्या कहेंगे उसको अपन? अणुसंख्यक गुणधर्म। विलयन के किसी घटक में मोलों की संख्या, है ना। अपन क्या करते हैं, जैसे अपन बात करेंगे आ, किसकी, मोल प्रभाज की। किसकी बात करेंगे? मोल प्रभाज की। तो मोल प्रभाज में किसी घटक का मोल प्रभाज निकालना, मतलब जैसे दो घटक है तो विलेय के मोलों की संख्या, विलेय के मोलों की संख्या बटे विलयन के मोलों की संख्या, विलयन के मोलों की संख्या, विलयन के मोलों की संख्या, तो ये हो जाएगा विलेय का मोल प्रभाज। और यदि हम लिखते हैं कि विलायक के मोलों की संख्या बटे विलयन के मोलों की संख्या, तो ये हो जाएगा विलायक का मोल प्रभाज। तो यहाँ पर बात आई है कि विलयन के किसी घटक के मोलों की संख्या, दो घटक हैं विलेय और विलायक माना कि किसी विलयन में, तो किसी घटक के मोलों की संख्या तथा विलयन के सभी घटकों के मोलों की संख्या का अनुपात क्या कहलाता है? तो यहाँ पर आपका आंसर आएगा मोल प्रभाज या मोल फ्रैक्शन। ठीक है, अगला है आपका विलयन जो बिना संगठन बदले एक ही ताप पर आश्रित होता है, उसको कहते हैं स्थिर क्वाथी मिश्रण। क्या कहते हैं उसको? इसका आंसर आएगा स्थिर क्वाथी मिश्रण, स्थिर क्वाथी मिश्रण। क्या कहोगे बेटा जी उसको? स्थिर क्वाथी मिश्रण या आइसोट्रॉप मिक्सचर कहोगे। तो आज की इस लेक्चर में हमने विलयन नाम के चैप्टर के एमसीक्यूज सॉल्व किए हैं, फिल इन द ब्लैंक्स किए हैं, मैच किया है, जोड़ी मिलाई है और वन वर्ड क्वेश्चन किए हैं। अगले वाले लेक्चर में हम जो है इसके जो क्वेश्चन आंसर हैं, अति लघुत्तरीय प्रश्न हैं और फिर लघुत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय, इन क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। मतलब ये यूनिट जो आपकी जो बनेगी कुल सात नंबर की, जिसमें तीन नंबर का एक क्वेश्चन आएगा और दो नंबर का एक क्वेश्चन आएगा, कुल पाँच नंबर के तो क्वेश्चन आंसर आएंगे और दो नंबर का ये वस्तुनिष्ठ प्रश्न आएगा। ठीक है, वस्तुनिष्ठ में सभी टाइप के क्वेश्चन होते हैं, बहुविकल्पी, रिक्त स्थान, जोड़ी मिलाई और वन वर्ड वाले। ओके साथियों, उम्मीद करता हूँ आप बढ़िया होंगे और अब पढ़ाई चालू कर दीजिए क्योंकि क्वार्टरली एग्ज़ाम आपकी आने वाली है। सिस्टमेटिक तरीके से आप पढ़िएगा, आपको ज़रूर बेनिफिट मिलेगा। और अपने साथियों को, अपने दोस्तों को वीडियो शेयर कीजिएगा। मिलेंगे फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके बाय, जय हिंद।